जा सकते हैं। Kendriya Vidyalaya Admission form 2022 kaise bhare? एडमिशन पाने के लिए छात्रों को सबसे पहले आवेदन पत्र भरने होते हैं। छात्र आधिकारिक वेबसाइट के अलावा हमारे वीडियो पर दी गई लिंक से भी आवेदन कर सकते हैं। हम यहाँ आवेदन पत्र भरने के कुछ आसान से स्टेप्स बता रहे हैं, जिसकी मदद से छात्र आसानी से आवेदन पत्र भर सकते हैं। केंद्रीय विद्यालय आवेदन पत्र 2022 भरने के लिए छात्र हमारे द्वारा दिए गए स्टेप्स को फॉलो कर सकते हैं। सबसे पहले उम्मीदवारों को आधिकारिक वेबसाइट kvsonlineadmission.in पर जाना होगा। यहाँ उम्मीदवार नया पंजीकरण पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद उम्मीदवार इंस्ट्रक्शंस लिंक पर क्लिक करें। यहाँ उम्मीदवार बैक टू इंस्ट्रक्शंस पेज पर क्लिक करें। स्क्रॉल नीचे करने के बाद उम्मीदवारों को प्रोसीड के लिंक पर क्लिक करें। लिंक ओपन करने के बाद उम्मीदवारों को न्यू रजिस्ट्रेशन प्राप्त होगा। रजिस्ट्रेशन में मांगी गई जानकारी को फिल करें। मांगी गई जानकारी को फिल करें। Kendriya Vidyalaya Admission 2022 चयन प्रक्रिया। उम्मीदवारों के पंजीकरण की सूची, योग्य उम्मीदवारों की सूची, चयनित उम्मीदवारों की सूची, प्रतीक्षा सूची और अन्य सभी सूची संबंधित केंद्रीय विद्यालय की आधिकारिक वेबसाइट पर या स्कूलों के नोटिस बोर्डों पर भी प्रकाशित की जाएगी। कक्षा एक की चयन सूची मार्च के तीसरे सप्ताह में घोषित की जाएगी। कक्षा दो की चयन सूची अप्रैल 2022 के दूसरे सप्ताह में घोषित की जाएगी। कक्षा 11 के लिए चयन सूची अप्रैल के महीने में ही घोषित की जाएगी। Kendriya Vidyalaya Admission 2022 श्रेणी। प्रथम श्रेणी, केंद्र सरकार के अंतर्गत नौकरी करने वाले कर्मचारियों के बच्चे, पूर्व सैनिकों के बच्चे, विदेशी राष्ट्रीय अधिकारियों के बच्चे जो कि भारत में आए हैं या भारतीय सरकार द्वारा आमंत्रित किए गए हैं। द्वितीय श्रेणी, छात्र जो कि सहायता निकाय एवं सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम या भारत सरकार के उच्च शिक्षा संस्थानों के कर्मचारियों के बच्चे। तृतीय श्रेणी, राज्य सरकार के कर्मचारियों के बच्चे, भारत में रह रहे विदेशी नागरिकों के बच्चे जो व्यक्तिगत या सरकारी कार्य के लिए भारत में रुके हुए हैं। Kendriya Vidyalaya Admission 2022 जरूरी दस्तावेज। कक्षा एक के लिए आयु का प्रमाण पत्र, जन्म प्रमाण पत्र, अन्य कक्षाओं के लिए आयु प्रमाण पत्र, school transfer certificate, SSC, ST, OBC गरीबी रेखा के नीचे छात्रों के लिए श्रेणी का सर्टिफिकेट, विकलांग छात्रों के लिए विकलांगता का सर्टिफिकेट जो कि किसी सिविल सर्जन द्वारा प्रमाणित हो, डिफेंस से जुड़े परिवारों के लिए रिटायरमेंट का सर्टिफिकेट, स्थायी निवास प्रमाण पत्र। Kendriya Vidyalaya Admission 2022 फीस स्ट्रक्चर। यहाँ से आप केंद्रीय विद्यालय का फीस स्ट्रक्चर देख सकते हैं। यह फीस स्ट्रक्चर प्रति माह के लिए है। यह फीस स्ट्रक्चर पिछले वर्षों के अनुसार है। वर्ष 2022 की फीस निर्धारित होने पर इसे अपडेट कर दिया जाएगा। एडमिशन फी पच्चीस रुपये, री एडमिशन फीस सौ रुपये, ट्यूशन फी कक्षा नौ और दस लड़के दो सौ रुपये, कक्षा ग्यारह और बारह कॉमर्स एंड ह्यूमैनिटीज लड़के तीन सौ रुपये, कक्षा ग्यारह और बारह लड़के चार सौ रुपये, कंप्यूटर फंड कक्षा तीन से जिसमें कंप्यूटर शिक्षा शामिल है सौ रुपये, computer science fee elective subjects दो एक सौ पचास रुपये, विद्यालय विकास निधि कक्षा एक से बारह पाँच सौ रुपये।
Kendriya Vidyalaya संगठन KVC केंद्रीय विद्यालय संगठन जिसको KVS के नाम से जाना जाता है, भारत में केंद्रीय सरकारी स्कूलों की एक प्रणाली है जो मानव संसाधन विकास मंत्रालय MHRD के तत्वावधान में स्थापित की जाती है। इसमें भारत में एक हज़ार एक सौ तिरानवे स्कूल 1 नवंबर 2018 तक और तीन विदेश में शामिल हैं। यह स्कूलों की दुनिया की सबसे बड़ी श्रृंखलाओं में से एक है। केवी की शुरुआत उन्नीस में हुई थी। केवी में हर साल कई छात्र एडमिशन लेते हैं। केंद्रीय विद्यालय संगठन एक बहुत बड़े विद्यालय का संगठन है जो भारत के हर राज्य में अपने स्कूलों को चला रहा है। केंद्रीय विद्यालय के भारत में एक हज़ार तिरानवे सेंट्रल गवर्नमेंट स्कूल हैं। Kendriya Vidyalaya Admission 2022 के बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए आप एडमिशन गाइडलाइंस वर्ष 2021 पढ़ सकते हैं। आधिकारिक वेबसाइट kv sangathan dot N I C dot I N. Kendriya Vidyalaya संगठन की ओर से सत्र 2022 में कक्षा एक से 11 तक के लिए एडमिशन प्रोसेस जल्द ही शुरू की जाएगी। Kendriya Vidyalaya Admission 2022 के लिए इच्छुक छात्रों और उनके अभिभावकों को बता दें कि विद्यालय में एडमिशन के लिए kv admission form भरना अनिवार्य है। केंद्रीय विद्यालय में कक्षा एक से लेकर कक्षा 11 तक में एडमिशन के लिए तिथियों की घोषणा होने पर इस वीडियो को अपडेट कर दिया जाएगा। kv admission 2022 के लिए एडमिशन फॉर्म केंद्रीय विद्यालय संगठन की आधिकारिक वेबसाइट kv sangathan dot N I C dot I N पर उपलब्ध करा दिए जाएंगे। आप ऑनलाइन माध्यम से एप्लीकेशन फॉर्म ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर या इस पेज पर उपलब्ध करवाए गए लिंक से भर सकेंगे। केंद्रीय विद्यालय शिक्षा का एक कॉमन प्रोग्राम आयोजित करता है। ये मुख्य रूप से रक्षा विभाग सैनिकों और अर्ध सैन्य कर्मियों सहित हस्तांतरणीय केंद्रीय सरकार के कर्मचारियों के बच्चों की शैक्षिक आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए प्रवेश प्रदान करता है। केवी में एडमिशन लेने के लिए छात्रों को सबसे पहले आवेदन पत्र भरने होंगे। केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन कुछ कक्षाओं में लॉटरी के माध्यम से एवं कुछ कक्षाओं में प्रवेश परीक्षा के माध्यम से दिया जाता है। kv admission 2022 की पूरी जानकारी प्राप्त करने के लिए आप इस वीडियो को पूरा पढ़ सकते हैं। Kendriya Vidyalaya Admission 2022, Kendriya Vidyalaya Admission 2022। छात्रों को बता दें कि यदि आप KVS ADMISSION 2022 से जुड़ी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो आपके लिए ये वीडियो काफी काम का है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से आवेदक केंद्रीय विद्यालय एडमिशन प्रोसेस के बारे में सारी जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। इच्छुक उम्मीदवार kv admission 2022 से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण तिथियां नीचे दी गई सारिणी में देख सकते हैं। महत्वपूर्ण तिथियां, कार्यक्रम तिथि, नोटिफिकेशन जारी होने की तिथि फरवरी मार्च 2022, कक्षा माइनस एक के लिए ऑनलाइन पंजीकरण मार्च अप्रैल 2022, कक्षा एक के लिए पंजीकरण की अंतिम तिथि अप्रैल मई 2022।
कक्षा माइनस एक के लिए प्रवेश सूची मई जून 2022। चयन सूची केवल सीट खाली रहने पर घोषित की जाएगी। कक्षा दो तथा अन्य कक्षा के लिए पंजीकरण कक्षा 11 को छोड़कर घोषित की जाएगी। कक्षा दो व आगे की कक्षा के लिए सूची का प्रदर्शन घोषित की जाएगी। कक्षा दो व आगे की कक्षा में प्रवेश के बाद घोषित की जाएगी। प्रवेश की अंतिम तिथि ग्यारहवीं को छोड़कर घोषित की जाएगी। केवल केवी छात्र के लिए कक्षा 11 के लिए पंजीकरण कक्षा 10 बोर्ड परिणाम घोषित होने के एक सप्ताह बाद केवल केवी छात्र के लिए चयन सूची की घोषणा और कक्षा 11 के लिए प्रवेश दसवीं कक्षा के बोर्ड परिणाम घोषित होने के दो सप्ताह के भीतर गैर केवी छात्रों के लिए पंजीकरण। कक्षा 11 में प्रवेश केवल अगर कक्षा 11 में केवी के छात्रों के प्रवेश के बाद सीट खाली रहती है। कक्षा 11 में प्रवेश के लिए अंतिम तिथि सीबीएसई दसवीं रिजल्ट जारी होने के 30 दिन बाद। Kendriya Vidyalaya Admission 2022 आयु पात्रता न्यूनतम आयु अधिकतम आयु कक्षा एक पाँच वर्ष सात वर्ष कक्षा दो छह वर्ष आठ वर्ष कक्षा तीन सात वर्ष नौ वर्ष कक्षा चार आठ वर्ष दस वर्ष कक्षा पाँच नौ वर्ष ग्यारह वर्ष कक्षा छह दस वर्ष बारह वर्ष कक्षा सात ग्यारह वर्ष तेरह वर्ष कक्षा आठ बारह वर्ष चौदह वर्ष कक्षा नौ तेरह वर्ष पंद्रह वर्ष कक्षा दस चौदह वर्ष सोलह वर्ष। Kendriya Vidyalaya Admission 2022 कक्षा ग्यारह योग्यता ह्यूमन स्ट्रीम वे सभी छात्र जिन्होंने दसवीं कक्षा की परीक्षा उत्तीर्ण की है। साइंस स्ट्रीम छात्रों को सभी विषयों में कम से कम 60 प्रतिशत अंक प्राप्त करने चाहिए। कॉमर्स स्ट्रीम छात्रों को सभी विषयों में न्यूनतम 55 प्रतिशत अंक प्राप्त करने चाहिए। Kendriya Vidyalaya Admission 2022 सीटें अनुसूचित उम्मीदवारों के लिए सात दशमलव पाँच प्रतिशत सीटें, अनुसूचित जाति उम्मीदवारों के लिए पंद्रह प्रतिशत सीटें, डिफरेंटली एबल्ड के लिए तीन प्रतिशत सीटें, आर्थिक सबसे कमजोर वर्ग के लिए 25 प्रतिशत सीटें। Kendriya Vidyalaya Admission form 2022 केंद्रीय विद्यालय आवेदन पत्र 2022 ऑनलाइन जारी कर दिए जाएंगे। छात्र या उनके अभिभावक केंद्रीय विद्यालय संगठन की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर आवेदन पत्र भर सकेंगे। इसके अलावा छात्र हमारे वीडियो पर दी गई लिंक से भी आवेदन पत्र भर सकेंगे। छात्रों को सलाह दी जाती है कि वे अंतिम तिथि के पहले या अंतिम तिथि तक Kendriya Vidyalaya Admission form 2022 भरकर अवश्य जमा कर दें। जो भी छात्र आवेदन पत्र भरेंगे वो एक बार अपनी योग्यता की जांच अवश्य कर ले। योग्यता मापदंडों को पूरा करने वाले छात्र ही केवल आवेदन करने के योग्य माने जाते हैं। आवेदन पत्र में भरी गई सारी जानकारी एकदम ठीक और सही होनी चाहिए। एक भी गलत जानकारी भरने से छात्रों के आवेदन रद्द किए।